वेलकम दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ Hiccups, जिसको हिचकियाँ भी कहते हैं। तो हिचकियाँ आने के कारण क्या होते हैं और इसका इलाज किस प्रकार से किया जाता है, उन सब की जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो इसमें सबसे पहले बात करेंगे Hiccups होता क्या है, ये किस वजह से हिचकियाँ आती हैं। तो इसमें दो मेनली पार्ट होते हैं जो कि इन्वॉल्व होते हैं हिचकियों के आने में। एक डायफ्राम होता है जो कि सपोर्टिंग ऑर्गन होता है लंग का। अगर इनमें कोई भी प्रॉब्लम होती है तब हिचकी आ सकती है, जैसे कि किसी बंदे ने ज़्यादा से अधिक दौड़ भाग कर ली या ज़्यादा से अधिक पानी पी ली तो उस कंडीशन पे ऐसे हो सकती है। दूसरी कंडीशन की बात करें वोकल कार्ड्स, यानी जो स्वर तंत्र होती है, यानी स्वर नाल होती है जहाँ से स्वर उत्पन्न होता है। अगर किसी चीज़ को आप खा रहे हैं और सडनली क्या हुआ कि उस चीज़ को एक्सेस मात्रा में खा लिए या आप बोल भी रहे हैं साथ साथ और खा भी रहे हैं, तब ये प्रॉब्लम आपको हो सकती है। अगर इसके हम रीज़न की बात करें तो इसका अभी तक कोई रीज़न पता नहीं है, लेकिन अगर बात करेंगे इस तरह से कि अगर किसी चीज़ को या एक साथ दौड़ रहे हैं तब ये कंडीशन आ सकती है, या ज़्यादा से अधिक क्या है साथ साथ खा रहे हैं और बोल रहे हैं तब ये कंडीशन हो सकती है। अगर वहीं बात करें हम इसके Hiccups के कॉज के कि क्या-क्या कारण मेनली देखने को मिलते हैं, तो Hiccups का वैसे कोई अभी तक पर्टिकुलर रीज़न मिला नहीं है, बट सम रीज़न जैसे कि ईटिंग टू क्विकली, यानी अगर कोई बंदा ज़्यादा तेज़ खाना खा रहा हो, यानी वो ऐसे खाना खा रहा हो जैसे कि उसने काफ़ी ज़्यादा तेज़ खाना खा लिया तो उसको ये प्रॉब्लम हो सकती है, हिचकी आ सकती है। ईटिंग टू मच या ज़्यादा से अधिक खा लिया हो, या ड्रिंक अल्कोहल अगर उसने अल्कोहल पी ली हो, या ड्रिंक कार्बोनेट ड्रिंक अगर कार्बोनेट के ड्रिंक उसने पी है तब ये कंडीशन हो सकती है। एब्डोमिनल सर्जरी अगर एब्डोमिनल एरिया में किसी प्रकार की सर्जरी हुई हो तब ये हो सकता है। सर्टेन medicine, कुछ ऐसी medicine होती हैं जिनकी वजह से हिचकियाँ आने लगती हैं। तो ये कुछ मेनली काज थे। अगर इसके हम ट्रीटमेंट की बात करें तो सबसे पहले होम रेमडीज, क्योंकि होम रेमडीज जो है आप बच्चों में भी यूज़ कर सकते हैं और एडल्ट में भी यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर किसी को हिचकी आ रही हो तो उसे कोल्ड यानी चिल वाटर दिया जाता है, यानी ठंडा पानी अगर आप उस बंदे को दे देंगे तो उसकी हिचकियाँ बंद हो जाएंगी। या तो आप संतरे, यानी आप उसका मुंह में थोड़ा सा संतरा का जो जूस होता है उसको डाल सकते हैं, या नींबू का, जिससे जो सिट्रिक एसिड होती है वो हिचकियों को कम कर सकती है। या तो आप अपने नाकों को बंद कर लें और गहरी सांस लें तब हो सकता है, या तो आप योगा करें कुछ इस तरह से, तब आपको हिचकियों की प्रॉब्लम दूर हो सकती है। अगर इन होम रेमेडी को आप अपनाएंगे, अगर इनसे नहीं ठीक होती तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं।
एलोपैथिक medicine की बात करें तो कुछ एलोपैथिक medicine जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं हिचकियों के प्रॉब्लम में, उस कैटेगरी के जितने भी medicine होते हैं यानी वो यूज़ किए जाते हैं मसल रिलैक्सेंट, यानी जो मसल को रिलैक्स करते हैं वो medicine यूज किए जाते हैं हिचकियों के प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। उसमें सबसे पहले medicine है क्लोरजॉक्साजोन, साइक्लोबेंजाप्रिन, ये medicine जो है और उसमें जो सबसे ज़्यादा यूज की जाती है वो है बैक्लोफेन। बैक्लोफेन जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। बैक्लोफेन अगर ज़्यादा से अधिक हिचकी आ रही हो तो उस कंडीशन पे ये medicine दिन में अगर फाइव एम जी की टेबलेट है तो उसको दिन में तीन बार दी जा सकती है कंडीशन के हिसाब से। अगर टेन एम जी की है तो उसको दिन में दो बार दी जा सकती है। इसी प्रकार आप साइक्लोबेंजाप्रिन जो टेबलेट है इसको यूज़ कर सकते हैं दिन में दो बार कंडीशन के हिसाब से। अगर बात करें क्लोरोहेक्साजोन तो ये कॉम्बिनेशन फॉर्म में मिलेगा जिसमें एस्लोफिनेक पैरासीटामॉल कॉम्बिनेशन में आएगी टेबलेट। आप इसका भी यूज कर सकते हैं, दिन में दो बार यूज कर सकते हैं। ये एडल्ट डोज है। बच्चों को दवाइयों के बारे में यानी इस वीडियो में आपको बच्चों के बारे में अगर किसी हिचकियाँ आ रही हैं तो उनके सबसे पहले होम रेमेडी से ट्रीटमेंट की जाती है। अगर ज़्यादा से अधिक सीवियरिटी बढ़ जाती है यानी हिचकियाँ ज़्यादा आ रही हो तो डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। दोस्तों ये छोटी पर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।